आज मैं आपके लिए बेसन और सूजी के बहुत ही स्वादिष्ट और दानेदार लड्डुओं की रेसिपी लेकर आई हूँ। बिना चाशनी के हम इसको बनाने वाले हैं और मार्केट से कहीं ज़्यादा बढ़िया लड्डू ना आप बहुत ही इजी वे में घर पर बनाकर तैयार कर लोगे। तो उम्मीद करती हूँ आपको आज की ये रेसिपी अच्छी लगेगी। अच्छी लगी तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए फिर इनको बनाना शुरू करते हैं। इन लड्डुओं को बनाने के लिए हमने सबसे पहले एक कप लिया बेसन। मैंने ये वाला जो बेसन है थोड़ा सा मोटे वाला बेसन आता है वो इसके लिए यूज़ किया है। और बेसन को हम पहले गैस के लो फ्लेम पे ना चार से पाँच मिनट के लिए ड्राई रोस्ट कर लेंगे। हमने गैस का फ्लेम कम रखना और इसको ऐसे ही लगातार चलाते हुए हमने इसको चार से पाँच मिनट के लिए भून लेना। तो जैसे ही बेसन रोस्ट होना शुरू हो जाता है ना, इसमें से बहुत ही प्यारी सी खुशबू भी आने लग जाती है। तो अभी जब हम इसको पाँच मिनट के लिए रोस्ट कर लेंगे ना, फिर हम इसमें जो वन फोर्थ कप डालेंगे rava यानी सूजी, आधे कप का भी आधा। और अगर हम इस चम्मच के नाप से देखें ना तो ये देखिए तीन, चार और टोटल छः चम्मच के करीब हमने इसमें जो rava डाल दिया। और सूजी डालने के बाद हम अब बेसन को ना अच्छी तरह से जो सात से आठ मिनट के लिए और भून लेंगे। जब तक इसमें एक प्यारा सा कलर नहीं आ जाता ना, तब तक हमने इसमें जो घी ऐड नहीं करना। तो अगर आप इस तरह से लड्डू बनाते हो ना तो इसमें बहुत ज़्यादा घी की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। और अभी देखिए इसको और भूनते हुए ना मुझे आठ से दस मिनट के करीब होने वाले हैं और बेसन का पहले से काफ़ी कलर है जो चेंज हो चुका है। बेसन अच्छी तरह से रोस्ट होना शुरू हो गया और बहुत ही प्यारी सी इसमें से ना खुशबू आने लगी है। तो जब इस तरह से बेसन का कलर हो जाएगा ना, फिर हम इसमें घी ऐड करेंगे। तो चम्मच के नाप से देखिए हमने पहले इसमें जो तीन से चार चम्मच घी है जो डाल दिया और इसको ये आटे में ना अच्छी तरह से मिला देंगे। हीट की वजह से ना, क्योंकि मैं अपने जो वीडियो है वो फ़ोन से ही शूट करती हूँ तो फ़ोन एकदम से बिल्कुल गर्म हो गया था। तो अभी हम इसमें जब एक से दो चम्मच घी और ऐड करेंगे ना, तो उस टाइम पे एकदम से वीडियो बीच में जो बंद हो गई थी। तो अभी हमने जब इसको देखिए घी में अच्छी तरह से मिला दिया ना, तो मिक्सचर अभी भी सूखा लग रहा है, तो थोड़ा सा घी हमने इसमें और डाला है। तो इस टाइम पे ना मैंने तीन छोटे चम्मच घी और डाल दिया था बीच में, जैसे मैंने आपको बताया वीडियो एकदम से बंद हो गई थी। तो अभी हम इसको भी है ना इसमें आटे में बेसन में जो अच्छी तरह से मिला देंगे। तो आपने ना अगर आपको मिक्सचर सूखा लगे उतना घी डालना है जिससे आपको उसमें हल्की नमी सी नज़र आने लग जाए, क्योंकि जैसे जैसे हम इसको भूनते जाएंगे ना तो जितना हमने घी इसमें डाला धीरे धीरे वो भी इसको रिलीज़ करना ना ये शुरू कर देगा। और गर्मी इतनी ज़्यादा हो रखी है ना कि इस वीडियो को बनाते टाइम बीच में जो दो से तीन बार जो फ़ोन अपने आप ही बंद हो गया था। तो थोड़ा सा मैंने इसमें जो हरी इलायची का पाउडर डाल दिया फ्लेवर के लिए, आपको अच्छा लगता है तो ज़रूर डालिएगा, अदरवाइज़ आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। अब जैसे मैंने इसमें ना खरबूजे के बीज नहीं डाले, जो मेलन सीड्स हैं, आप चाहें तो वो भी इस टाइम पे इसमें एक से दो चम्मच डाल सकते हैं और उसको भी साथ में ही आपने जो दो से तीन मिनट के लिए भून लेना है। तो अभी ये देखिए बेसन बहुत ही बढ़िया तरीके से रोस्ट हो चुका है और पहले जैसे मिक्सचर जितना सूखा सा लग रहा था ना, अब उतना सूखा ये मिक्सचर नहीं लग रहा। तो जब बेसन को हम अच्छी तरह से भून लेंगे फिर हम गैस का फ्लेम है जो बंद कर देंगे और इसको हमने एक अलग बर्तन में निकाल लेना है।
अब ना इसको मिक्सचर को है जो हम, क्योंकि काफ़ी गर्म है तो इसके गर्म मिक्सचर में ही ना हम इसमें जो बूरा चीनी डाल रहे हैं। बूरा चीनी स्पेशली लड्डू बनाने के लिए ये वाली आती है और ये देखिए दानेदार सी होती है ये इस तरह से ना। और ये हमने इसमें आधा कप डाली है। मीठा आपको ज़्यादा पसंद है तो आप इसमें थोड़ी सी ये जो बूरा है ना वो ज़्यादा भी कर सकते हैं। अगर आपके पास बूरा या देसी खांड नहीं है तो फिर जो नॉर्मली घर में चीनी होती है आप उसको भी पीस कर डाल सकते हैं। और गर्म मिक्सचर में ही आपने इसको डाल देना, जिससे हमें बाद में ना इसमें लड्डू बांधने में ज़्यादा घी वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और क्योंकि मिक्सचर काफ़ी गर्म है, अभी इसके हम लड्डू एकदम से नहीं बना सकते, तो हम इसको ढककर एक से दो मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। जब ये हल्का सा गर्म रह जाए ना, आप हाथों से इस तरह से देखिए इसको ईजिली है जो इसके लड्डू बना सको, तो तब हमने इसके लड्डू बनाने और मिक्सचर क्योंकि सूखा लग रहा है तो अभी हम इसमें थोड़ा सा घी और ऐड करेंगे। और इस टाइम पे हमने उतना की घी डालना है जिससे लड्डुआं जो ईजिली बन जाएं। तो एकदम से आपने इसमें ज़्यादा घी नहीं डालना। मैंने इसमें जो एक छोटा चम्मच है उसके करीब इसमें घी डाल दिया और मिक्सचर क्योंकि गर्म था तो मैंने इसको जो मेल्ट नहीं किया, ऐसे ही ये देखिए घी इसमें जो अच्छी तरह से मिक्स हो गया। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद ना हम इसके जो लड्डू बनाकर देखेंगे तो मार्केट से भी ना कहीं ज़्यादा बढ़िया लड्डू हैं जो बहुत ही ईजी वे में बेसन और सूजी के दानेदार लड्डू हैं जो घर पर ही बनकर तैयार हो जाते हैं। तो अभी हम देखिए इसके लड्डू बनाएंगे। मैं इतने एक साइज़ के जो इसके लड्डू बना रही हूँ और बहुत ही ईजिली ये देखिए अब ये बाइंड हो रहे हैं। और ये देखिए मिक्सचर सूखा लग रहा था, लेकिन अभी देखिए घी की कितनी नमी इन लड्डुओं में नज़र आ रही है ना, कितना घी सा इसमें जो लग रहा है। तो इसीलिए मैं बता रही हूँ लड्डू बांधने के टाइम आपने इसमें ज़्यादा घी है जो नहीं डालना। तो इसी तरह से हम बाकी सारे लड्डू हैं जो वो भी बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये हमने देखिए सारे लड्डू हैं जो बना लिए हैं और अभी मैं आपको ना तोड़कर इनका टेक्सचर भी दिखाती हूँ। बहुत ही सॉफ्ट और दानेदार ये वाले लड्डू हैं जो बिना चाशनी के भी बनकर तैयार होते हैं। ये देखिए बहुत ही दानेदार इनका एक टेक्सचर आया, बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाले लड्डू ये बनकर तैयार हुए हैं। तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको आज की रेसिपी कैसी लगी। जल्दी हम लोग मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, अपनी फैमिली का ध्यान रखिए।